Hey guys welcome back to another video जी हाँ दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आ गए एक नई unboxing जिसका नाम है Dell Inspiron 7430 बेसिकली एक ये टू इन वन लैपटॉप है दोस्तों। तो आज हम इसकी करने वाले हैं unboxing देखेंगे क्या हमें बॉक्स कंटेंट देखने को मिलता है और ओवरऑल कैसा दिखता है प्रोडक्ट तो सबसे पहले बॉक्स को ओपन करने से पहले दोस्तों जान लेते हैं कि इसका बॉक्स एमआरपी कितना है। तो ये eighty four thousand one hundred sixty three rupees यहाँ पे बॉक्स एमआरपी आपको देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे इसको मैन्युफैक्चर किया था dell ने जून 2023 तो अभी इसे करते हैं ओपन और देखते हैं क्या हमें बॉक्स कंटेंट देखने के लिए मिलता है और ओवरऑल कैसा दिखता है प्रोडक्ट। फाइनली दोस्तों हमारा लैपटॉप आ गया आ गया है बॉक्स से बाहर। और सबसे पहले बात करते हैं बॉक्स से निकलने वाले एसेसरीज की। तो यहाँ पे आपको टाइप सी वाला 65 वॉट अडाप्टर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही बात है यार। अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो या आपके पास फ़ोन है तो आप इसी अडाप्टर से अपना फ़ोन और टैबलेट वगैरह भी चार्ज कर सकते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे इसी को पावर देने के लिए dell ने यहाँ पे आपको पावर केबल दी है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी आपको देखने के लिए मिल जाती है। और सबसे पहले बात करें इसके वेट की, तो वेट दोस्तों यहाँ पे इसका जो देखने को मिलता है वो मिलता है 1.45 केजी। काफ़ी लाइट वेट है। अगर आप एक लाइट वेट लैपटॉप लेना चाहते हैं और जिसमें मल्टी फंक्शनल हो तो ये एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। और सबसे अच्छी बात है दोस्तों, अगर dell की बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। चाहे हम हिंजेस की बात करें और इसके डिज़ाइन की बात करें तो ये पूरा कम, यहाँ पे अगर आप टॉप सरफेस की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको ये मेटल बॉडी देखने के लिए मिलता है और इसके जो हिंज के कवर है ये भी मेटल से बने हैं। तो काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि ये एक टैबलेट जैसा भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी होना बहुत ज़रूरी है। अब मैं इसके बैक साइड एरिया की अगर हम देखें दोस्तों तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाती है। जैसे यहाँ पे आपको चार रबर के स्ट्रिप देखने के लिए मिल जाएंगे और काफ़ी बड़ा सा यहाँ पे आपको इनटेक भी dell ने दिया हुआ है और यहाँ पे कुछ इसके नंबर्स और डिटेल आपको देखने के लिए मिल जाती है। अब मैं इसके लिड को उठाता हूँ और अंदर से कैसा दिखता है प्रोडक्ट वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों स्क्रीन के बारे में। तो स्क्रीन यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंप्लीट 14 इंचेस का लैपटॉप है और काफ़ी छोटे से फॉर्म फैक्टर में काफ़ी बड़ी स्क्रीन यहाँ पे dell ने ऑफर की है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको कैमरा भी मिल जाएगा और सिक्योरिटी को काफ़ी अच्छे से dell ने यहाँ पे मैनेज किया है। यहाँ पे प्राइवेसी शटर भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही अगर स्क्रीन के स्पेसिफिकेशंस की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको फुल एचडी स्क्रीन देखने के लिए मिल जाती है और 250 निट्स पीक ब्राइटनेस के साथ यहाँ पे आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। तो जब भी आप इसमें कोई भी वीडियो या नेटफ्लिक्स देखेंगे तो काफ़ी अच्छी आपको ब्राइटनेस देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों अगर बात करें ट्रैक पैड एरिया की तो यहाँ पे जो आप ये देख रहे हैं ये भी कंप्लीट मेटल डिज़ाइन आपको यहाँ पे एरिया देखने के लिए मिल जाता है। कीबोर्ड की बात करें तो कीबोर्ड जो आपको कीबोर्ड है वो बैकलाइट के साथ मिलता है और साथ ही साथ यहाँ पे पावर बटन के साथ यहाँ पे dell ने फिंगरप्रिंट भी दिया हुआ है। और अगर स्पीकर्स की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे dell ने यहाँ पे आपको अप फायर स्पीकर देखने के लिए मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात दोस्तों यहाँ पे ये डॉल्बी एटमॉस सर्टिफाइड आपको साउंड सिस्टम देखने के लिए मिलता है। तो अगर आप मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो एक अच्छा ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
बात करते हैं दोस्तों ट्रैक पैड की, तो ट्रैक पैड काफ़ी बड़ा दिया हुआ है, लार्ज साइज का ट्रैक पैड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, तो आपको स्क्रॉलिंग में कोई भी दिक्कत आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। साथ में अगर बात करें दोस्तों इसके कनेक्टिविटी पोर्ट्स की, तो dell ने यहाँ पे बहुत ही अच्छा काम किया है। यहाँ पे आपको कार्ड ऑप्शन मिल जाएगा, डायरेक्ट आप कार्ड यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको एक यूएसबी जनरेशन 1 वाला पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे आपको हेडफोन जैक यहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर, अ, लेफ्ट हैंड साइड के पोर्ट्स के और एंड स्लॉट्स की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको एचडीएमआई का पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है और दो यहाँ पे आपको थंडरबोल्ट 4.0 का भी सपोर्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है। और जो फर्स्ट वाला थंडरबोल्ट पोर्ट है दोस्तों, यहाँ पे एक बैटरी का इंडिकेशन भी आपको देखने के लिए मिलता है। तो जब भी आप इसको चार्जर से कनेक्ट करेंगे तो वहाँ पे आप उसे देख सकते हैं कि आपकी बैटरी चार्ज हो रही है या नहीं। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा पैकेज है दोस्तों। अगर इसके स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे आपको इंटेल का लेटेस्ट थर्टींथ जनरेशन का कोर आई थ्री प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पे आप अपना प्रोसेसर चूज कर सकते हैं, आप चाहें तो इसमें कोर आई फाइव भी ले सकते हैं, कोर आई सेवन भी ले सकते हैं। बट मेरे पास जो वर्जन अवेलेबल है अभी, ये जो आप देख रहे हैं ये कोर आई थ्री वाला है। अगर इसके, अ, कोर की बात करें तो यहाँ पे आपको 6 कोर का प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा, अगर आप day to day basic task करते हैं तो अच्छे से परफॉर्म करेगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं सामने आएगी। साथ ही अगर बात करें, बात करें थ्रेड्स की, तो यहाँ पे आपको 8 थ्रेड का प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और साथ ही साथ यहाँ आपको 10 एम बी की कैश मेमोरी भी देखने के लिए मिल जाती है। अगर गीगाहर्ट्ज़ की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे 4.50 गीगाहर्ट्ज़ तक का ये प्रोसेसर क्लॉक है, जो कि बेसिक टास्क के लिए सबसे अच्छी परफॉर्मेंस आपको निकाल के दे सकता है। अगर अपग्रेडेबिलिटी की बात करें दोस्तों तो जी हाँ, डेफिनेटली आप यहाँ पे आप एसएसडी अपनी अपग्रेड कर सकते हैं। अगर आपको लगता है तो आप उसे अप टू टू टीबी तक अपग्रेड कर सकते हैं, आपको कोई भी आपको प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी। साथ ही दोस्तों अगर बात करें इसके सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे कंप्लीट dell ने यहाँ पे आपको विंडोज 11 का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस भी 2021 कंप्लीट आपको देखने के लिए मिल, जिसके अंदर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट वगैरह आपको मिल जाएगा। सिक्योरिटी की बात करें तो 15 मंथ्स का मैकेफी एंटीवायरस भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, तो आपको वो भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कनेक्टिविटी में आपको वाईफाई 6 की कनेक्टिव-, कनेक्टिविटी मिल जाती है, वो भी एक अच्छा पार्ट है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको लैन का पोर्ट नहीं मिलेगा, तो आप डायरेक्ट वाईफाई से ही अपना आप इंटरनेट को चला सकते हैं। तो और बैटरी की बात करें दोस्तों तो सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे आपको 54 वाट आवर की बैटरी देखने के लिए मिल जाती है, तो एक बड़ा एडवांटेज है कि आपको काफ़ी अच्छा सारा बैकअप यहाँ पे आपको इस लैपटॉप में देखने के लिए मिलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। तब तक के लिए take care and good bye.